Aadhar card में अगर दोस्तों आप भी अपना mobile number link या चेंज करना चाहते हैं तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आधार कार्ड में आप अपना mobile number link या चेंज कैसे करें। तो हम यहाँ पे सबसे ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र, हम इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। अगर आपके पास क्रोम ब्राउज़र एप्लीकेशन नहीं है तो आप किसी और भी ब्राउज़र में सर्च में जाके आप यहाँ पे सबसे ऊपर यहाँ पे सर्च में जाएंगे और आपको यहाँ पे U I D A I आपको यहाँ पे सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद यहाँ पे सबसे ऊपर आपके सामने यहाँ पे U I D I dot G O V dot in करके यहाँ पे आप वेबसाइट खुल जाएगी, गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट है, हम इस पर क्लिक करेंगे। हमारे सामने नेक्स्ट पेज खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आपको ऊपर यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करते जाना है और यहाँ पे बुक एंड अपॉइंटमेंट पे आपको क्लिक करना है। बुक एंड अपॉइंटमेंट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने नेक्स्ट पेज खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं बुक एंड अपॉइंटमेंट, यहाँ पे आप फ्रेश आधार इनरोलमेंट कर सकते हैं, name update, address update, mobile number update, email ID और डेट ऑफ बर्थ भी अपडेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं book and appointment and U I D I run Aadhaar Seva Kendra. यहाँ पे जो जो कुछ आधार सेवा केंद्र होते हैं यू आई डी आई द्वारा रन किए जाते हैं, कुछ आधार सेवा केंद्र होते हैं वो रजिस्ट्रार द्वारा रन किए जाते हैं। तो हम इस पे चलेंगे। यहाँ पे जो यू आई डी आई द्वारा आधार सेवा केंद्र रन किए जाते हैं तो यहाँ पे सेलेक्ट सिटी लोकेशन, आपको यहाँ पे जो अपना आधार सेवा केंद्र अपने डिस्ट्रिक्ट ज़िले का यहाँ पे आपको उस पर सर्च करना है। तो जैसा कि मेरा यहाँ पे आगरा संजय प्लेस है, हम इस पे जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे हम प्रोसीड टू बुक अपॉइंटमेंट पे क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे mobile number डालना है। अगर आप अपना mobile number, नया mobile number आप अपना link करना चाहते हैं तो वो डालना है। अगर आप अपडेट करना चाहते हैं तो अपना पुराना नंबर जो है वो आपको डालना है। तो मैं अपना mobile number यहाँ पे डाल देता हूँ। इसके बाद आपको यहाँ पे कैप्चा डालना है। ये जो बॉक्स के अंदर होता है वही आपको यहाँ पे कैप्चा कोड डालना है। तो मैं यहाँ पे कैप्चा कोड डाल देता हूँ। इसके बाद आपको यहाँ पे जनरेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। आपके mobile number पे एक ओटीपी आएगा, वो आपको यहाँ पे ओटीपी डालना है। तो मैं यहाँ पे ओटीपी यहाँ पे डाल थ्री फाइव सेवन फोर, इसको आपको वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने नेक्स्ट पेज खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आपको यहाँ पे आधार नंबर आपको यहाँ पे डालना है। तो मैं यहाँ पे आधार नंबर डाल देता हूँ अपना। मैं यहाँ पे आधार नंबर फिल कर देता हूँ। इसके बाद आपको नेम ऑफ आधार कार्ड पे क्या नाम है आपको नाम डालना है। तो मैं यहाँ पे नाम डाल देता हूँ।
जैसा कि मैं अपने यहाँ पे फ्रेंड का जो आधार में mobile number link कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पे आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट यहाँ पे सेलेक्ट कर लेने हैं। जैसे कि आपको यहाँ पे कोई अगर नाबालिग है तो यहाँ पे एच ओ एफ यहाँ पे आपको करना है, अगर यहाँ पे नाबालिग नहीं है तो आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट पे क्लिक करना है। जैसे इसके बाद आपको यहाँ पे सेलेक्ट यहाँ पे स्टेट आपको सेलेक्ट करना है तो मैं यहाँ पे अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेता हूँ उत्तर प्रदेश। इसके बाद आपको यहाँ पे सिटी सेलेक्ट करनी है तो मैं यहाँ पे सिटी सेलेक्ट कर लेता हूँ आगरा। उसके बाद आधार सेवा केंद्र आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने नेक्स्ट पेज खुल जाएगा। यहाँ पे आपको क्या अपडेट करना चाहते हैं कि name, gender, mobile number, email ID, address, date of birth. तो मैं जैसा कि यहाँ पे mobile number यहाँ पे करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे इस पर क्लिक करूँगा।
इसके बाद आप यहाँ से अपना mobile number चेंज या अपडेट कर सकते हैं।
इसके बाद मैं इसको नेक्स्ट पे क्लिक कर दूँगा। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपॉइंटमेंट यहाँ पे लेने के लिए कह रहा है, तो आप तीस तारीख आज की डेट में नहीं है। तो इसके बाद हम यहाँ पे इसको इकतीस तारीख की डेट में देखेंगे, इसमें भी अपॉइंटमेंट नहीं है। इसके बाद हम इसको नेक्स्ट अगस्त में देखें। इसके बाद अगस्त की दस तारीख को हम देखेंगे, दस तारीख में भी नहीं है। इसके बाद मैं अठारह अगस्त की डेट यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। अठारह की सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ दे, देख सकते हैं कि यहाँ पे अवेलेबल स्लॉट आप यहाँ पे देख सकते हैं और टाइमिंग की यहाँ पे देख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे दस बजे का आप टाइम देख सकते हैं यहाँ पे, तो मैं यहाँ पे दस बजे के टाइम पे क्लिक करूँगा। आप अपने हिसाब से यहाँ पे टाइम यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे हम इसको नीचे जाएंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं अपॉइंटमेंट कंफर्मेशन यहाँ पे अठारह अगस्त की आप देख सकते हैं और टाइम यहाँ पे चेक कर सकते हैं और एड्रेस यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आधार सेवा केंद्र का। इसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद एप्लीकेशन रिव्यू, अपॉइंटमेंट डिटेल यहाँ पे चेक कर सकते हैं, अपॉइंटमेंट टाइप, आधार सेवा केंद्र यहाँ पे वेरिफिकेशन टाइप और टाइम स्लॉट यहाँ पे आप चेक कर सकते हो और पर्सनल डिटेल भी आप चेक कर सकते हैं। इसके बाद हम आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पेज पे लेके जाएगा। प्लीज़ मेक पेमेंट, यहाँ पे आपको पेमेंट करने के लिए कह रहा है, हम इसको ओके कर देंगे। ओके करने के बाद आपको यहाँ पे पचास रुपये आपको मोबाइल यहाँ पे अपडेट या link करने को आपको देने पड़ेंगे, तो हम इसको ऑनलाइन पे क्लिक कर देंगे। पेमेंट गेटवे आप देख सकते हैं पे यू, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप credit card, debit card, net banking, UPI से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। जैसा कि मैं यहाँ पे डेबिट कार्ड पे डेबिट कार्ड पे क्लिक करके इसको मेक पेमेंट पे क्लिक कर दूँगा। मेक पेमेंट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे पेमेंट गेटवे पे लेके जा रहा है। आपको यहाँ पे अपना कार्ड नंबर और यहाँ पे एक्सपायरी डेट, सीवी नंबर और नेम के ऊपर क्या कार्ड आपको डाल के यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। तो मैं यहाँ पे सारी डिटेल यहाँ पे फिल कर देता हूँ।
इसके बाद जैसा कि मैंने यहाँ पे अपना debit card number, expiry date और सीवी नंबर और नेम ऑन कार्ड आपको डाल देना है, जो कार्ड के ऊपर आपका नाम लिखा हुआ है। इसके बाद आपको यहाँ पे प्रोसीड पे नीचे क्लिक कर देना है। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे प्रोसेसिंग योर पेमेंट यहाँ पे हो रहा है। तो जैसे ही यहाँ हो जाएगा कंप्लीट तो आपके mobile number पे जो आपका mobile number है बैंक में रजिस्टर्ड, आप उसके उस पर आपका एक ओटीपी आएगा। तो यहाँ पे आपको ओटीपी डाल देना। तो मैं यहाँ पे ओटीपी डाल देता हूँ। ओटीपी डालने के बाद आपको यहाँ पे मेक पेमेंट पे क्लिक कर देना है। मेक पेमेंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जो मेरा पेमेंट यहाँ पे सक्सेसफुल हो गया है। आप यहाँ पे अपॉइंटमेंट देख सकते हैं, यहाँ पे ट्रांजैक्शन आईडी और यहाँ पे आपने पचास रुपये फ़ीस दी, यहाँ पे mobile number अपडेट की, तो आधार सेवा केंद्र यहाँ पे पेमेंट सक्सेस हो गया। आप यहाँ पे पेमेंट रिसीव या एप्लीकेशन फॉर्म को यहाँ पे आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। जैसा कि मैं यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करूँगा और आपको यहाँ पे जो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो मेरा एप्लीकेशन फॉर्म है यहाँ पे डाउनलोड यहाँ पे, तो आपको इसको यहाँ प्रिंट ले लेना है। इसको हम प्रिंट पे क्लिक करेंगे और आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे जो आप aadhar card me name क्या है, mobile number क्या अपडेट करना चाहते हैं। तो हम इसको यहाँ पे पीडीएफ में, जैसा कि मैंने इसको यहाँ पे पीडीएफ में मैं इसको सेव कर लेता हूँ। तो मैं इसको यहाँ पे पीडीएफ में सेव कर लेता हूँ।
आपको एप्लीकेशन फॉर्म लेकर आप अपने आधार सेवा केंद्र में जाके आपको बायोमेट्रिक फिंगरप्रिंट्स देने होंगे और आपका mobile number link कर दिया जाएगा।
तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरे वीडियो में कुछ समझ में नहीं आया, मन में कोई शंका हो तो आप मेरे कमेंट्स बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें।